द फर्स्ट ओमेन हॉरर और सस्पेंस का तड़का। सत्तर के दशक से लेकर आज तक दर्शकों की पसंद रही द फर्स्ट ओमेन एक नई कहानी के साथ एक बार फिर आपको डराने के लिए तैयार है। बताते चलें कि इस फिल्म की कई सीक्वल बनी हैं। इस बार निर्देशक अर्काशा स्टीवेंसन द फर्स्ट ओमेन के रूप में द ओमेन की प्रीक्वल लेकर आई हैं। कहानी की बात करें तो शुरुआत एक डरावने सीन से होती है, जहां फादर ब्रेनन यानी राल्फ इनेसन फादर हैरिस यानी चार्ल्स डांस को अप्राकृतिक रूप से पैदा हुए बच्चे की तस्वीर के बारे में जानना चाहते हैं, लेकिन फादर हैरिस कुछ भी नहीं बता पाते और तभी उनके सिर पर एक पाइप गिरने से उनके सिर का हिस्सा कट जाता है। फिर कहानी सेट होती है 1971 के रोम में, जहां अमेरिकी सिस्टर मार्गेरिटा यानी नेल टाइगर फ्री को रोम के चर्च और अनाथालय की सेवा के लिए भेजा जाता है। शुरुआत में मार्गेरिटा को चर्च के उस अनाथालय का माहौल अच्छा लगता है, मगर जैसे जैसे कहानी आगे बढ़ती है वह बहुत ही डरावने और अजीबोगरीब घटनाओं से गुजरती है। इस फिल्म के कई सीन आपको डराने में कामयाब साबित होते हैं, साथ ही इसका सस्पेंस आपको फिल्म से जोड़े रखता है। उल्लेखनीय है कि निर्देशक के रूप में अर्काशा स्टीवेंसन फर्स्ट हाफ में इस प्रीक्वल की कहानी को डेवलप करने में वक्त लगाती हैं। फर्स्ट हाफ में हॉरर के सीन कम हैं, ऑडियंस को हॉरर जंपर्स कम मिलते हैं, मगर निर्देशक का बेहतरीन ट्रीटमेंट किसी नाइटमेयर की तरह दर्शक को बांध देता है। सेकंड हाफ में रोंगटे खड़े कर देने वाले खौफनाक दृश्य जरूर हैं, जो आपको सीट से उछलने पर मजबूर कर देते हैं। निर्देशक एंटी क्राइस्ट के कॉन्सेप्ट को राजनीतिक, धार्मिक और पावर के पहलुओं से भी जोड़ती हैं। अर्काशा उसे अपने निर्देशन की विशिष्ट शैली से कलात्मक बनाती है। फिल्म की सिनेमेटोग्राफी तारीफ के काबिल है और इसका श्रेय जाता है एरॉन मॉर्टन को। फिल्म का बैकग्राउंड म्यूजिक विषय के अनुरूप है। अभिनय की बात करें तो मार्गेरिटा के रूप में नेल टाइगर फ्री ने जानदार अभिनय किया है। अपने किरदार के इमोशंस के लिए उन्होंने अपनी आंखों का बखूबी इस्तेमाल किया है। फादर ब्रेनन बने राल्फ इनेसन ने अपनी भूमिका के साथ न्याय किया है। सिल्विया की भूमिका में हेड सिस्टर के रूप में सोनिया ब्रागा डारती हैं। लुज के रोल को मारिया काबलेरो ने खूबसूरती से निभाया है। तौफीक बरहम और बिल नाई अच्छे रहे हैं। सपोर्टिंग कास्ट अच्छी है।